Future of real Madrid भाई आप लोग बताओ कैसा होगा फ्यूचर ऑफ Real Madrid. आप लोग बताओ भाई, जिस हिसाब से टीम बन रही है, नेक्स्ट जनरेशन खड़ी हो रही है, जिस जितना आप सोच सकते हो कि भाई हाँ इस लेवल की ये टीम बनने वाली है, हाँ भाई इस लेवल की इस ये जो जनरेशन हम खड़ी करने वाले हैं, जो ये टीम बन रही है Real Madrid भाई इस लेवल की ये टीम होगी, उससे भी दस गुना बड़ी टीम ये होगी। क्यों? मैं बताता हूं भाई क्यों होगी, how is that even possible भाई। पहली बात, सबसे पहली बात, because of this man, because of this man भाई Perez, Florentino Perez, Don Florentino Perez भाई, I don't know how भाई, आई सीरियसली don't know कैसे भाई ये फुटबॉल वर्ल्ड ने ये चीजें अलाउ कर दी है, कैसे ये टीम बनने दी, I don't know how कैसे अलाउ किया है, हर एक क्लब ने ये टीम बनने दे रहे हैं, ये नेक्स्ट जनरेशन बनने दे रहे हैं, Real Madrid को अलाउ कर दिया है। कैसे अलाउ किया है फुटबॉल वर्ल्ड ने, या फिर कैसे पेरेज ये टीम बना रहा बना रहा है, बना, खड़ी करने वाला है, I have no idea भाई। Vinicius, Rodrygo, Mbappe most probably भाई, Endrick, Arda Guler, Brahim, Tchouameni, Camavinga, Bellingham, Valverde, Lunin भाई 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 बहुत बहुत बड़ी स्टोरी लिखने जाने वाली है भाई, बहुत बड़ी स्टोरी लिखने जाने वाली है, जिसको आप मैं आने वाली जनरेशंस को बताएंगे। जैसे हम बता, हमारे टाइम पे हमारे पापा लोग, बड़े बड़े लोग जो बताते थे यार, जो फुटबॉल फॉलो करते थे भाई, हाँ पहले ये होता था, हाँ भाई मैराडोना होती, हाँ भाई ब्राजील की टीम ये होती थी, यार तुमने देखा ही क्या अभी, हम ये ये लिख, लिखने जाने वाला है भाई, हम लोग बताएंगे इस लेवल की ये टीम थी, next generation of Real Madrid, आने वाली जनरेशंस को बताएंगे इतनी खतरनाक भाई। जब सुनो सुनो, जब Mbappe जब Mbappe तीस साल का होगा तब एंड्रिक सिर्फ बाईस साल का होगा। अब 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 स्क्वाड प्लानिंग देखना, प्रॉपर स्क्वाड प्लानिंग देखना। जब Mbappe तीस साल का होगा भाई तब आर्दा गुलेर तेईस साल का होगा। जब Mbappe तीस साल का होगा तब Bellingham पच्चीस से छब्बीस साल का होगा भाई। This is absolutely crazy, this is crazy भाई। Three of the best players in the world, three of the best players in the world for the next ten years एक साथ एक टीम में, विनीशियस, Bellingham, Mbappe भाई। विनीशियस और खासकर विनीशियस एंड Mbappe का, Mbappe का डुओ भाई सबको पता है भाई। Vinicius with proper number nine या फिर विनीशियस विद बेंजेमा, इसको ऐसे लेते हैं विनीशियस विद, सबको पता है विनीशियस विद बेंजेमा कितना खतरनाक प्लेयर था, कितना खतरनाक ये डुओ था, सबको पता है। पूरे यूरोप में भाई एक अलग ही नाम छाप दिया था बेंजेमा के नाम से भाई, यूसीएल उखाड़ के साइड रख दिया था। बेंजेमा विनीशियस कितना गलत लेवल का प्लेयर था with proper number nine, Vinicius कितना डेंजरस था विद बेंजेमा। और मैं ये आपको शायद पता नहीं कितनी बार बोल चुका हूं, अभी आपको मैं दिखाता हूं, लुक एट this, मैं आपको दिखाता हूं जो मैं बार बार बोलता हूं, Mbappe पूरा बेंजेमा वाला काम करेगा, but with better pace, with better acceleration, Mbappe पूरा वो काम करेगा भाई, आप देख सकते हो स्टार्ट में भाई, but with better goal scoring ability भाई। आप देख सकते हो बैलन डॉर जो सीजन था, बेंजेमा का बैलन डॉर वाला सीजन, आप देखो भाई, लुक एट Mbappe के his buildup play and everything, पूरा बेंजेमा वाला काम करके देगा with Vinicius and with Bellingham. देखो यार, फ्यूचर ऑफ Real Madrid की अगर बात चल ही रही है तो सारा ध्यान सिर्फ स्टार्टिंग 11 पे मैं बात नहीं कर रहा हूं। देखो अगर मैं बात कर रहा हूं फॉर दी अलग ही लेवल की टीम, सब कुछ अलग लेवल का होने वाला। अगर मैं ये बोल रहा हूं बहुत बड़ी स्टोरी लिखने जाने वाली है, सिर्फ मैं स्टार्टिंग 11 के भरोसे नहीं बैठा हूं, सब कुछ उखाड़ने वाले स्टार्टिंग 11 के भरोसे नहीं भाई। Real Madrid अपनी खुद की दो टीम्स खड़ी कर सकती है। पर आप, आप डेप्थ देख रहे हो, नेक्स्ट लेवल डेप्थ जो भाई Real Madrid बहुत टाइम से मिस कर रही है, जो आपको अलग लेवल की चीजें उखाड़नी है, एक डोमिनेट करना है, सिर्फ लालिगा को नहीं, सिर्फ स्पेन को नहीं, पूरे यूरोप को, पूरे फुटबॉल को अगर डोमिनेट करना भाई आपको ये चीज चाहिए, आपको डेप्थ चाहिए। क्यों भाई बार बार भाई देखो, to achieve trophies, to achieve titles, अपना एक एरा को मार्क करना है। हाँ भाई ये एरा था, हाँ भाई आने वाली जनरेशन को, हाँ भाई इस लेवल की ये टीम थी भाई, proper squad planning for the next 10 to 12 years अलग फाड़ दिया भाई, पेरेज ने फाड़ दिया। एंड साथ ही भाई अगर फ्यूचर की बात कर ही रहे हैं तो भाई देखो एंड्रिक पर बात करनी पड़ेगी, खासकर खासकर कल जो बंदे ने जो लेवल की परफॉर्मेंस दी, और खासकर भाई देखो एंड्रिक सबको पता है बहुत ही एक नेक्स्ट लेवल का एक सेंसेशनल प्लेयर बोला जा रहा है। क्यों सबको पता है क्या रीजन है भाई। देखो एंड्रिक का गोल, एंड्रिक की फिनिश, एंड्रिक का ऑरा, 17 साल का लड़का, 17 साल का प्लेयर भाई, आप इसका ऑरा देखो यार, आप इसका गोल देखो, आप इसकी फिनिश देखो, आप इसका ऑरा देखो भाई, पता नहीं कितने गोल मैं इसके देख चुका हूं एंड्रिक के बॉक्स के बाहर से भाई, ही इज रेडी भाई, ये बंदा ready, he is ready for La Liga, he is ready for Real Madrid भाई, he is ready for his next step भाई। मतलब ये, ये फाड़ रहा है, ये आग लगा रहा है, he, he is ready for La Liga with his pace, strength, finishing, physicality and सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भाई, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो Real Madrid में भाई सर्वाइवल के लिए सबसे ज्यादा जरूरत है, strong mentality, strong character, strong personality भाई वो एंड्रिक के अंदर है, वो Bellingham के अंदर है, वो विनिशियस के अंदर है, वो Mbappe के अंदर है, वो चुआमेनी के अंदर है, वो कामाविंगा के अंदर है, वो वाल भाई पूरी टीम के अंदर है। ठीक है भाई, that's all for this video भाई। पर आप सभी के लिए एक बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खासकर फ्यूचर ऑफ ये जो एक कंसेप्ट है, जो एक जो टॉपिक था इस वीडियो का भाई, फ्यूचर ऑफ Real Madrid, तो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो मेरी मोस्ट प्रॉब्ली भाई इसी पर होने वाली है, लाइनअप जो भी हम कैसे मैनेज करने वाले इतने सारे प्लेयर्स को। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने मतलब एक लाइनअप, मतलब जो भी आप, आप, आप फ्रंट ट्रियो क्या देखते हो, मिड ट्रियो क्या देखते हो, कमेंट सेक्शन में अपने थॉट्स जरूर बताना विद Mbappe, क्योंकि भाई अगर आप 4-3-3 जाओगे तो शायद आपको मिडफील्डर जो चार राक्षस है, जिनको मैं चार राक्षस बोलता हूं, Bellingham, कामाविंगा, चुआमेनी, वालवर्दे, इनमें से किसी एक को शायद बिठाना पड़ेगा। अगर आप 4-4-2 जो हम इस सीजन खेल रहे हैं, अगर आप इसी के साथ जाओगे तो भाई शायद हमें रॉड्रिगो को बिठाना पड़ेगा। तो आप जो भी आपके थॉट्स है भाई कमेंट सेक्शन में अपने थॉट्स इस वीडियो के हिसाब से जो भी आपको लगता है, जो भी आप फील करते हो फ्यूचर ऑफ Real Madrid के बारे में, स्टार्टिंग 11 के बारे में, अपने थॉट्स देना बिल्कुल मत भूलना भाई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe. I will see you very soon. Hala Madrid.